कुखकी हैं ऐख सो ó हेलो फ्रेंड्स मैंने पहले सी दो रॉमन नूमिरल्स की वीडियों बना चुका हूं मैंने दिखाया था क्या होता है क्या होता है रॉमनूमिरल्स और मैंने दिखाया थे क कि रो элект रंयन्स पी 1-2,000 डाक कैसे लिखते हैं सेकेंड वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हिंदु अरबिक न्यूमिरल्स को रोमन न्यूमिरल्स में कैसे करवड करते हैं आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि रोमन न्यूमिरल्स को हिंदु अरबिक न्यूमिरल्स में कैसे करवड करते हैं मैं आपको खाली चाह पांच एग्जामपल बता के दिखा हुआ, वो भी आपके लिए बहुत इजियर हो जाएगा. Let's start. We will take a example of Roman numeral. L triple X, V triple I. So, L triple X क्या होता है? 80. और इसमें भी हमें split करना है. मतलब इसे divide कर देना है. और V triple I क्या होता है? 8. So, हम प्लस 8 कर देंगे. इकोल्स टू 88. देखें, कितना easy था. L triple X, V triple I. इकोल्स टू 88. यह हमारा first example था. चलिए, second example आपको दिखाता हूँ. C, V bar, D, double C, L triple X, V triple I. चलिए, इस नम्बा को भी split करते हैं. C, V. C, V मतलब 105. 105, 105 x 1000, 105,000. D, double C, 700. प्लस L triple X. L triple X मतलब 80. V triple I मतलब 8. तो चलिए, इसे add करते हैं. Add करने के बाद, यह आता है. 1,05,788. थोर्ड एंपल एंपल लेटे हैं. V bar, D, double C, X, triple I. V bar, मतलब 5000. D, C, C, मतलब 700. और X triple I, मतलब 13. इकोल्स तो 5713. कितना एजी था नहीं है? चलिए, फोर्ट एग्जामपल भी जेते हैं. इसमें बाद कुछ ज़्यादे ही बड़ा होने वाला हैं. I am sure that इस एग्जामपल से आप तो completely समझी जाओगे. D, triple C, 700. I mean 800. XC, 90. V means 5. D का मतलब होता है 500. CCC, CCC मतलब 300. XC, 90. V, मतलब 5. तो ये इन टोटल हो जाता है 895. अब देखिए इस रोमन नुमेरल के उपर बार है और इसका मतलब है 895. तो अब हम करेंगे 895 इन टू थाउजंड. अब यहां का काउंट करते हैं. यहां पर और एक M है. तो M तो हम इदर लिख नहीं सकते. तो फिर हम M का मतलब है 1000. तो इसमें एड कर देंगे हम 1000. प्लस DC, DC का मतलब होता है 600. प्लस XXX, XXX का मतलब 30. डबला ही मतलब 2. अब इसको एड कर देंगे हम 896,632. मतलब 8,96,632. इस पूरे रोमन न्यूमेरल का मतलब था 8,96,632. यह मेरा फाइनल एक्जाम है जिससे आप पूरे पूरे क्लियर हो जाओगे. M, C, M, X, C, I, X. चलिए, मैं आपको फाइव सेकेंड का टाइम देता हूँ. आप इसे गेस किजे. 1, 2, 3, 4, 5. अब मैं आपको इसका आंसर बता हूँ. M, C. M, C मतलब क्या होता है? M का मतलब होता है 1000. C, M का मतलब 900 होता है. यह हो गा है हमारा. X, C. X, C का मतलब होता है 90. I, X का मतलब 19. अगर हम इसे एड करते हैं तो आता है 1,999. तो मैंने तो आपको सिखा दिया कि Roman numerals को कैसे Hindu Arabic numerals में convert करते हैं. यह बहुत easy concept है. आप भी इसे easily learn कर सकते हैं. तो चलिए मिलता हूँ अपने next video में. तब तक के लिए बाई.